हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी ठीक ठाक चल रही होगी। आप लोगों का स्वागत और अभिनंदन है भारत के सबसे बड़े एजुकेशनल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Unacademy पर, जहां पर आपको मेरे साथ साथ कई टॉप एजुकेटर आप देख रहे हैं आपके सामने ही, जिनमें मृणाल पटेल, सुदर्शन गुर्जर, डॉक्टर सिद्धार्थ अरोड़ा, बहुत सारे टॉप एजुकेटर इस मंच पर हैं जिनसे आपको पढ़ने का अवसर उपलब्ध हो रहा है। मैं Vipin Mishra, director of unique IAS institute Prayagraj, मैं पिछले सात वर्षों से अधिक समय से दिल्ली तथा प्रयागराज की विभिन्न संस्थाओं में ज्योग्राफी ऑप्शनल एवं जीएस पेपर तथा साथ ही साथ में एनवायरनमेंट की क्लासेस ले रहा हूँ। एक मिनट बच्चों, मैं भी थोड़ा सा आपके साथ लाइव पर हो जाऊं ताकि आप लोगों के कमेंट को देखता रहूं बेटा। ओके ओके, तो इस प्रकार आप देख रहे हैं ये जो दस से लेकर सत्रह नवंबर का जो भी सप्ताह है, ये वीक स्पेशल प्राइस वीक के रूप में मनाया जा रहा है, जिसमें आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट और एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद प्लस कॉम्बो की एक वर्ष की फीस छियालीस हजार सात सौ उनतालीस रुपये, आइकोनिक कॉम्बो की एक वर्ष की फीस तिरसठ हजार नौ सौ दो नौ सौ नवासी रुपये एवं आइकोनिक जीएस की फीस साठ हजार तीन सौ पैंतालीस रुपये है। UPSC CSE 2020 का जो रिजल्ट आया उसमें 170 से ज्यादा छात्रों का चयन हमारे संस्थान से हुआ। इसमें सेकंड रैंक प्राप्त करने वाली जागृति अवस्थी, नाइन्थ रैंक प्राप्त करने वाली Apala Mishra, all India rank ten प्राप्त करने वाली सत्यम गांधी, गौरव, करिश्मा, अर्थ जैन, पोडी शेट्टी, ये टॉप ट्वेंटी में सेवन बच्चों का चयन हमारे ही संस्थान से हुआ है। लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म जिसमें आप हमसे सीख पाएंगे personal coaching, doubt solving, evaluated test series, daily answer writing, study booster session, ये सभी सुविधाएं आपको हमारी तरफ से मिल रही हैं। यदि आप आइकोनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो personal guidance, test analysis, expert guideline, study material और स्टडी प्लानर, ये सारी सुविधाएं आपको अलग से दी जाएंगी। यूपीएससी को बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं सत्रह नवंबर से। सत्रह नवंबर से ये बैच है, वन वर्षीय एवं दो वर्षीय बैच है, जो बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश तीनों माध्यमों में आपको उपलब्ध कराया जाएगा। यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं विपिन टेन यूज करने पर, ये हमारा कोड है, इसमें आपको दस परसेंट की छूट मिलेगी और दस परसेंट की छूट के बाद एक वर्ष की फीस चौवालीस हजार पाँच सौ पचास रुपये होगी। यदि आप आइकोनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं विपिन टेन यूज करने पर दस परसेंट की छूट आपको यहाँ पर भी मिलेगी और इसके बाद एक वर्ष की फीस सड़सठ हजार पचास रुपये होगी। ऑप्शनल की फीस सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये है, ये आपकी फी है।
विपिन टेन यूज करने पर दस परसेंट की छूट, टेन परसेंट छूट, चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये या दो हज़ार तिरसठ रुपये पर मंथ। हमने उत्तर का जो पर्वतीय प्रदेश था, इस समय आपका जो चल रहा है बेटा, बीच में दो दिन क्लासेस ऑफ हुई, उसमें बहुत ही दुखद बात है बेटा, हमारे घर में हमारी बड़ी भाभी जी का एक्सपायर हो गई है, तो इस वजह से दो क्लासेस नहीं हो पाई हैं। साथ ही साथ में अब हम लोग फिर से फिर से आ गए हैं और जिसमें हम लोग पढ़ेंगे उत्तर भारत का विशाल मैदान, the great plains in India, great plains of India. आखिर में आपको याद होगा हमने बताया था कि ये है आपका, ये है आपका महान हिमालय, ये है आपका मध्य हिमालय, ये है आपका शिवालिक श्रेणी। शिवालिक श्रेणी के बाद शिवालिक के दक्षिण में उत्तर भारत का विशाल मैदान, जिसे सिंधु गंगा का मैदान भी कहते हैं, सिंधु गंगा का मैदान है। और सिंधु गंगा के मैदान के बाद ये है आपका प्रायद्वीपीय भारत, उसके दक्षिण में है प्रायद्वीपीय भारत, उसके बाद तटीय है आपका तटीय मैदान, और ये है आपका द्वीप समूह जिसमें लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह आता है। तो यहां से आज जो आपका मेन टॉपिक है वो है, वो आज जो आपका मेन टॉपिक है ये है तीसरा, ये सेकंड भाग है, जिसमें आप कहते हो कि नदर्न प्लेन्स या उत्तरी मैदान ऑफ इंडिया या the great the great plains of India, उत्तर भारत का विशाल मैदान। आपको ये भी याद है बेटा, ये आपका ग्रेट हिमालय है, ये मध्य हिमालय है और ये है शिवालिक श्रेणी। तो शिवालिक श्रेणी के दक्षिण में ही उत्तर का मैदान फैला है, उत्तर का मैदान विस्तृत है। तो शिवालिक पर्वत श्रेणी के दक्षिण में उत्तर भारत का मैदान फैला हुआ है। शिवालिक पर्वत और उत्तर भारत के बीच एक विशाल फ्रंस, एक विशाल इनके बीच देखा जाए, जैसे यदि हम कहें तो ये इसको हम सपोज that ये आपका मान लीजिए, ये हम आपको मान लीजिए ये शिवालिक श्रेणी है। तो शिवालिक के बीच जो ये आपका क्षेत्र है, इसी के दक्षिण में, इसी के दक्षिण में आपका है सिंधु गंगा का मैदान या उत्तर भारत का विशाल मैदान। तो इसको अलग करने वाली जो भ्रंश रेखा है, इस रेखा को कहते हैं, ये जो अलग कर रही है इस रेखा को कहते हैं एच एफ एफ। हमने कल भी बताया था हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट। कल का मतलब जिसमें नेक्स्ट क्लास में जो बीत चुका है उस क्लासेस में हमने आपको बताया था कि महान हिमालय और मध्य हिमालय को अलग करने वाली जो रेखा है, जो भ्रंश है, उसे हम कहते हैं M C T, main central thrust. और मध्य हिमालय और शिवालिक श्रेणी को अलग करने वाली जो रेखा उसे हम एम बी एफ कहते हैं। और शिवालिक श्रेणी तथा इसके मैदान को, शिवालिक श्रेणी और सिंधु गंगा का मैदान को अलग करने वाली जो रेखा है उसे हम कहते हैं Himalayan frontal fault. Himalayan frontal fault.
जिसको हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट कहते हैं। पश्चिम से पूर्व की दिशा में फैले हुए इस वैशाल जो विशाल मैदान है, इस विशाल मैदान की उत्पत्ति, इसकी उत्पत्ति सिंधु नदी, सतलज नदी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और उनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों के जमाव के फलस्वरूप। जो आप देखते हैं, हम थोड़ा सा यहाँ पर एक बार दोबारा बेटा चर्चा करेंगे और यहाँ पर एक बार हम दोबारा ये चर्चा करें। सपोज that मान लीजिए ये आपका इंडिया है, ये आपका मान लीजिए नदर्न प्लेन है, ये आपका जो नदर्न प्लेन है, ये आपका, यही आपका नदर्न प्लेन ऑफ इंडिया है। ये नदर्न प्लेन ऑफ इंडिया का जो निर्माण हुआ है वो सिंधु नदी, सतलज नदी, गंगा, ब्रह्मपुत्र, गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा इनकी विभिन्न सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसादों के जमाव के फलस्वरूप है। इसकी जो, इसका जो आकार है ये लगभग चापाकार आकार में फैला हुआ है, जिसकी मोटाई देखोगे तो पश्चिम में ज्यादा है और पूर्व में इसकी मोटाई कम है। पूर्व में इसकी जो चौड़ाई वो कम है, लेकिन पश्चिम में चौड़ाई ज्यादा है। जैसा कि हमने आपको उत्तर भारत का विशाल, जब उत्तर पर, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश में हिमालय बताया था कि पश्चिमी हिमालय जहां अधिक चौरस है, वहीं पर पूर्वी हिमालय कम चौरस है, आपको याद होगा। तो इस प्रकार पश्चिम से पूर्व की दिशा में फैले हुए इन विशाल मैदानों की जो उत्पत्ति हुई है, ये सिंधु गंगा की मैदान, सिंधु, सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र एवं उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए जलहोड़ से हुई है। इस मैदान को पश्चिम से पूर्व की ओर विस्तार 2400 किलोमीटर है और चौड़ाई भिन्न भिन्न स्थानों पर 160 किलोमीटर से लेकर 500 किलोमीटर तक है। इसकी भी चर्चा हमने आपको कर दी। अगला है उत्तर भारत के विशाल मैदान में झारखंड राज्य में राजमहल की पहाड़ियों के पास इसकी चौड़ाई 160 किलोमीटर है। आप देख रहे हैं यहाँ पर जो झारखंड है, ये आप देख रहे हैं, ये आपका है, यही आपका सिंधु गंगा का मैदान, ये आप मैप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जहां पर बिहार में पटना के पास 200 किलोमीटर, उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद के पास जो अब प्रयागराज के पास 280 किलोमीटर और पंजाब में लगभग 500 किलोमीटर है, पंजाब में 500 किलोमीटर है। साधारणता की बात हम करें तो पूर्व से पश्चिम की ओर जाते हुए उत्तर भारत के मैदान की चौड़ाई में वृद्धि होती जाती है, या हम कहें कि पश्चिम से पूर्व की ओर जाते हैं तो चौड़ाई में सामान्यतः कमी होती जाती है। जैसा कि हमने आपको ये फिगर है, इस फिगर में आप लोग देख सकते हैं, ये आपके सामने फिगर है बेटा। ये जैसे जैसे हम पश्चिम से पूर्व की ओर जाते हैं इसकी चौड़ाई कम होती जाती है। हाँ जी बिल्कुल बेटा। तो अब इस प्रकार आप लोग।
एक बार हम आपका कमेंट देख लेने बेटा, और सभी बच्चे बेटा session को एक बार शेयर कर दीजिए, ऐसे फिर सभी लोग यार session को शेयर कर दीजिए, तभी फिर मजा आएगा बेटा। बात समझ में आ रही है? इसकी औसत गहराई की बात करें तो 1300 से लेकर 1400 मीटर के बीच आंकी जाती है। उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है, इस उत्तर भारत के विशाल मैदान की जो गहराई है वो 1300 से लेकर 1400 मीटर के बीच आंकी जाती है। सबसे कम गहराई बुंदेलखंड के उत्तर में पाई जाती है, जबकि सबसे अधिक गहराई हरियाणा राज्य के अंबाला यमुनानगर के बीच लगभग 8 किलोमीटर मानी जाती है। उत्तरी भारत के मैदान की सबसे प्रमुख विशेषता उसकी समतलता है, उसका ढलान अतिमंद है। यदा कदा जो भूर रेत के टीले, नदियां हैं, इन नदियों के प्राकृतिक जो बांध हैं, जो बीहड़ कटी फटी जो भूमि है, नदियों के खादर में ऊंची ऊंची जो घास हैं, जो खोल्स हैं, ये प्राकृतिक दृश्य इस मैदान की सरलता को भंग कर रहे हैं, इसकी जो समतलता है उसको भंग करते हैं। नदियों की बाढ़ से वर्षा ऋतु में प्रायः बाढ़ आती है और बाढ़ आने से खादर क्षेत्र में रहने वाले को भारी नुकसान का सामना होता है। हालांकि ये खादर क्षेत्र को तो भारी रहने वाली जो बाहर जो खादर क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं उनको भारी नुकसान का तो सामना करना पड़ता है, लेकिन ये खादर मिट्टी जो है, ये खादर मिट्टी अत्यधिक उपजाऊ है, जो फसलों की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है, जो अत्यंत महत्वपूर्ण है। एक तरफ नुकसान हो रहा है, लेकिन वहीं तरफ उनको कृषि से फायदा। दूसरी तरफ आपको उत्तर भारत के या उत्तरी भारत के मैदान की उत्पत्ति के संदर्भ में, तो उत्तरी भारत की जो उत्पत्ति है या उत्तरी भारत की जो मैदान की उत्पत्ति के संदर्भ में विभिन्न सिद्धांत हैं, लेकिन इस समय जो सर्वमान्य अवधारणा है वह है वह है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत। लेकिन यहाँ पर इससे पहले भी एक सिद्धांत है ऑस्ट्रिया के प्रसिद्ध, जिसे आप कहते हैं अग्रगर्त का जलोढ़ीकरण, एलुविएशन ऑफ the fold. बिल्कुल बेटा, तो ऑस्ट्रिया की जो प्रसिद्ध भूगर्भ विशेषज्ञ एडवर्ड स्वेस के अनुसार हिमालय की उत्पत्ति के पश्चात उसी के दक्षिण में एक विशाल अग्रगर्त बन गया, अग्रगर्त बन गया और यह फोल्ड डीप एक बड़ी भूसन्नति की भांति था, जैसा कि आप यहाँ से देख रहे हैं। ये विंध्यन है और ये आपका मान लीजिए ये हिमाचल या हिमालयन फ्रंट, हिमालयन फ्रंट है, जिसे आप कहते हो कि H F F Himalayan frontal fault, Himalayan frontal fault है। तो इसी के बीच देख रहे एक विभिन्न एक जियो हम कहेंगे तो एक सिंक्लाइन की तरह एक बड़ी भूसन्नति की भांति था। इस भूसन्नति में बहुत छोटी छोटी अवनतियां थी।
स्वयं महोदय के अनुसार इस अग्रगर्त का उत्तर की ओर और ढलान मंद और दक्षिण का ढलान तीव्र था। उत्तर भारत के मैदान का जो तलहटी प्रायद्वीप की कठोर चट्टानों, जो कठोर चट्टानें थी, इन्हीं कठोर चट्टानों की बनी हुई थी। बेटा बहुत ही ये सब साधारण है बातें हैं। और इस अग्रगत में निरंतर जोड़ो मिट्टी के भरने से उत्थान होता गया। हिमालयन से निकलने वाली नदियों एवं प्रायद्वीप से उत्तर की ओर, यहाँ से देख रहे हैं, ये है आपका हिमालय, ये है हिमालय, तो हिमालय से निकलने वाली नदियां तथा, तथा प्रायद्वीप भाग से निकलने वाली जो उत्तर की ओर नदियां हैं, उत्तर की ओर जो बहने वाली नदियां हैं, इन नदियों ने भारी मात्रा में अवसादों का निक्षेपण किया और इन्हीं अवसादों के निक्षेपण के फलस्वरूप भारत के मैदान की उत्पत्ति या उत्तर भारत की विशाल मैदान की उत्पत्ति हुई। उत्तर भारत के विशाल मैदान की तलहटी का असमान ढलान एवं तलहटी में पाए जाने वाले भ्रंशों की स्वयं महादेव सही व्याख्या नहीं कर पाए कि आखिर में तलहटी का असमान ढलान क्यों है, और यही अग्रगर्त सिद्धांत की आलोचना मानी जाती है। दूसरा है उत्तरी भारत के मैदान। इसके अतिरिक्त हम ये दूसरी बात करें तो हम कहेंगे उत्तर भारत के विशाल मैदान का एक रिफ्ट वैली जो इनफिलिंग है, जो भरण का सिद्धांत है, ये यदि हम सी हाँ सर जी बर्राड के अनुसार या बुराड के अनुसार कहें तो उत्तर भारत के मैदान की उत्पत्ति एक रिफ्ट घाटी में, एक रिफ्ट वैली में अवसादों का एकत्रीकरण हुआ। और इन अवसादों, मान लीजिए ये आपका, ये सपोज that आपका रिफ्ट वैली है, ये हमने कहा ये है सपोज that rift valley है, इसी रिफ्ट वैली में अवसादों का, अवसादों का निक्षेपण हुआ, अवसादों का जमाव हुआ और इसी अवसादों के जमाव के फलस्वरूप, इसी अवसादों के जमाव के फलस्वरूप ये आप मानिए सपोज that ये विभिन्न ये हिमालयी नदियां हैं, ये प्रायद्वीपीय नदियां हैं, तो हिमालयी नदियां इन प्रायद्वीपीय नदियों द्वारा लाई गई अवसादों का जमाव हुआ और इसी के फलस्वरूप, इसी के फलस्वरूप उत्तर भारत के विशाल मैदान की उत्पत्ति हुई। According to rift valley infilling theory, rift valley infilling theory के अनुसार यह ऐसा है। एक उत्तर भारत के विशाल मैदान, और ये सारी चीजें हमने आपको बता ही दिया। अगला एक महत्वपूर्ण है कि सागर का अपगमन सिद्धांत, रिसेशन ऑफ सी थ्योरी। उत्तर भारत, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि उत्तर भारत के मैदान की उत्पत्ति के संदर्भ में या संबंध में देखें तो सागर अपगमन का सिद्धांत ब्लैंड हर्ड महोदय ने 1876 में दिया, 1876 में दिया। और इनके अनुसार जो इओसीन, इओसीन का पीरियड है, इस इओसीन युग में भारत का प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय भाग पेनिनसुला जो भारत है, जो पेनिनसुलर इंडिया है, वो अफ्रीकी महाद्वीप से जुड़ा था। ऐसा किसने कहा? अकॉर्डिंग टू ब्लैंडफर्ड के अनुसार ऐसा माना जाता है। लेकिन।
सभी लोग बेटा session को एक बार शेयर कर दीजिए। बहुत ही ऐसी क्लासेस कैसे क्लियर होंगी बताएं बेटा, ऐसे कैसे आप लोग ias की तैयारी करोगे बेटा। एकमात्र प्लेटफॉर्म है जिस पर आप लोग सीख रहे हैं free of cost, free of cost बेटा, कोई भी आपको। ओके, अगला बिंदु यहाँ पर देख रहे हैं कि इस युग में एक सागर था जो पूर्व में असम और इरावदी से लेकर सिंधु घाटी, लद्दाख, पंजाब और बलूचिस्तान तक फैला हुआ था। हिमालय पर्वत के उत्थान के समय से इस सागर में अवसाद एकत्रित होते गए। नदियों द्वारा लाए गए अवसादों के कारण हिमालय के दक्षिण में फैले सागर के क्षेत्रफल में कमी आती गई। एंड उत्तरी भारत के मैदान की उत्पत्ति, अवसादन और जो अवतलन है, अवसादन एवं अवतलन की इन लंबी प्रक्रियाओं के कारण ये सागर पूरी तरह भरकर समतल रूप धारण कर गया। और जैसा कि ऊपर लिख हमने लिखा बेटा, ये सागर पूर्व में शिलांग के पठार से लेकर पश्चिम में अरबियन सी तक फैला हुआ था। अपनी अवधारणा के समर्थन में ब्लैंडफोर्ड ने निम्न प्रमाण भी प्रस्तुत किया है, जैसा कि उत्तराखंड का कुमाऊं गढ़वाल प्रदेश में चूने पत्थर का पाया जाना। दूसरा, इन्होंने कहा कि राजस्थान में लवणीय जल की झीलों का पाया जाना, ये अपने समर्थन में बात करते हैं। कच्छ की खाड़ी में पाए जाने वाले जो द्वीप का भारत की मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ होना, सुंदरवन का डेल्टा का बंगाल की खाड़ी में विस्तार, भारत की यदि हम कहें बंगाल की खाड़ी में बांग्लादेश के तट के निकट के द्वीपों का उत्थान, भारत के उत्तरी मैदान में बहुत से सागरीय जीवाश्मों में जीवाश्मों का पाया जाना, ये विभिन्न तत्व हैं। एंड उत्तरी भारत के मैदान की उत्पत्ति में टेथिस सागर के अवशिष्ट, बेटा ये भी आपके एग्जाम की दृष्टि से इतना, ये आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्व बेटा। आधुनिक मत के संदर्भ में यदि हम कहें तो एक है अवतलन या सैग झील का प्रतिनिधित्व करता है। इस अवतलन या स्वग की उत्पत्ति भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर की ओर विस्थापन के कारण टेथिस सागर की दक्षिणी छोर पर मुलायम अवसाद एकत्रित हो गए। दक्षिणी यदि हम कहें छोर पर, जो बाद में ऊपर की ओर उठे गए और उनका उत्थान हुआ। अवतलन में अवसाद जमा होने से उत्तरी भारत के मैदान की उत्पत्ति हुई। दूसरा, उत्तरी भारत के मैदान की सबसे बड़ी विशेषता इसकी मंद ढलान है। आप यहाँ से देख रहे हैं, ये आपका हिमालयन है, ये आपका भांबर का मैदान है, ये आपका तराई है, ये आपका बांगर है और ये है आपका खादर का मैदान है। ये बेटा ये फिगर आप लोग अपने दिमाग में रखिएगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनने की संभावना बनी हुई है।
बिल्कुल बेटा, सभी बच्चे इस, सभी बच्चे बेटा इस फिगर को जरूर याद रखिएगा बेटा। ओके, उत्तरी भारत के मैदान को निम्न भू आकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया जाता है, जिसमें यदि हम पहला बात करें तो हम कहेंगे भावर का मैदान। ये आप देख रहे हैं भावर का मैदान। एक बार सभी बच्चे बेटा चलें हम एक एक मैदान की चर्चा करेंगे। यहाँ पर भावर का जो मैदान है, जो अवस्थिति है शिवालिक के दक्षिण में पश्चिम से पूर्व जम्मू डिवीजन से आसाम तक स्थित है। भावर का मैदान, इसकी अवस्थिति शिवालिक के दक्षिण में पश्चिम से पूर्व पश्चिम जम्मू डिवीजन से आसाम तक स्थित है। इसकी चौड़ाई पश्चिमी मैदान में असम के पूर्वी मैदान की तुलना में अधिक है। इसकी चौड़ाई 8 से 15 किलोमीटर है। बनावट हिमालयन क्षेत्र और शिवालिक में नदियों के नीचे उतरते समय कंकड़ एवं गैर स्थापित निक्षेपण से हुआ है। इस प्रदेश में उच्च छिद्रमय लघु सरता में विलीन हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर चूंकि जो शिवालिक श्रेणी है, जो हिमालयन जो रेंज है, इसका अपक्षय अपरदन के फलस्वरूप इस श्रेणी का निर्माण हुआ है। फसल कृषि के लिए अयोग्य है। इस प्रदेश में बड़ी जड़ों सहित बड़े बड़े वृक्ष पाए जाते हैं। निवासी अधिकांश जो है जो गुर्जर जो पशुओं में पशुओं को रखते हैं। अगला एक महत्वपूर्ण है वो है तराई की पेटी। ये अब जैसे सेकंड है जो है तराई की पेटी कहलाती है। इसकी अवस्थिति भाबर प्रदेश के दक्षिण में 15 से 30 किलोमीटर ये चौड़ाई इसकी स्थिति है। ये अधिक वर्षा के कारण ब्रह्मपुत्र क्षेत्र में महान मैदान के पूर्वी भाग में विस्तृत है। जो तराई का पेटी है, जो तराई पेटी है, इस क्षेत्र में अत्यधिक नमी है। अत्यधिक नमी होने के कारण ये घने वन, समृद्ध वन्य जीव मच्छरों से ये क्या है, एक बात और समझिए बेटा कि तराई का क्षेत्र है, इसलिए इसलिए यह विभिन्न विभिन्न रोगों की दृष्टि से भी रोगों की दृष्टि से भी ये एक जाना जाता है। तराई का क्षेत्र है और मच्छरों से ये कष्टदायक है। शिवालिक के दक्षिण किनारों पर जंगली घास एवं दलदली क्षेत्र है जो तराई क्षेत्र को कृषि के लिए सुधारा गया है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, जम्मू में तराई वनों को फसलों की खेती के लिए साफ किया गया है। एंड कृषि फसलों में गन्ना, चावल, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन, चारा आदि आदि तराई क्षेत्र में होता है। एंड अगला बिंदु हम बात करें तो एक है बांगर का मैदान, जिसे आप बांगर बांगर का मैदान है तो भारत के, यहाँ से आप देख रहे हैं कि ये है बांगर का मैदान। हाँ जी बिल्कुल आप सही सुने, बांगर का मैदान वे भारत के विशाल मैदान के ऊपरी जलोढ़ प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते हैं जो पुराने जलोढ़ से बने हैं। बांगर संरचनाओं को मध्य प्लीस्टोसीन अवधि के दौरान जमा किया गया था और ये नदियों की बाढ़ सीमा से ऊपर है। इसकी मिट्टी का रंग गहरा है, ह्यूमस संपन्न और उत्पादक है। इसमें अशुद्ध कैल्शियम कार्बोनेट या कंकड़ के संगठन एवं पिंड होते हैं।
जो बांगर का मैदान है, ये अपेक्षा के शुष्क क्षेत्रों में बांगर नमकीन एवं क्षारीय छोटे छोटे क्षेत्रों में मिलते हैं। बांगर आमतौर पर भारत के विशाल मैदानों की एक अच्छी तरह से शुष्क एवं सबसे अधिक उत्पादक भूमि है। बांगर निक्षेपों में हाथी, घोड़ा, मानव, गैंडा, दरियाई घोड़ा आदि के जीवाश्म यहाँ पर होते हैं। अगला एक है कि खादर का मैदान, अंतिम जो उत्तर भारत का विशाल मैदान है, इसकी अंतिम है खादर का मैदान। नदियों के क्षेत्र में नवीन जलोढ़ को खादर कहते हैं। एक बात और समझिए बेटा, जो अभी हमने आपको बांगर का मैदान बताया, बांगर पुरानी जलोढ़ मिट्टियों को बांगर का मैदान कहते हैं। वर्षा ऋतु में प्रतिवर्ष ये गाद के या खाद नवीन निक्षेपों से निर्मित है और जिसके कारण खादर भूमि में रेत, गाद, रेत, गाद, चीका और मिट्टी, चीका और मिट्टी होती है। स्वतंत्रता के बाद इस प्रदेश को कृषि में लाया गया। जो ये खादर का प्रदेश आप देख रहे हैं, इस खादर के प्रदेश को, खादर के प्रदेश को स्वतंत्रता के बाद इसे कृषि भूमि में लाया गया और गन्ना, चावल, गेहूं, मक्का, तिलहन, फलिया और चारा फसलें भी उगाई जाती हैं यहाँ पे। खादर निक्षेपों में मनुष्य, हिरण, बैल, भैंस, घोड़ा, हाथी, गैंडा आदि की जीवित जीवाश्म मिलते हैं आदि के यहाँ पर। और एक अंतिम है कि दो डेल्टाई मैदान, यहाँ से आप देख रहे हैं कि अंत में आपको डेल्टा का मैदान मिलेगा। डेल्टाई मैदान खादर भूमि का विस्तार है। अगर हम एक शब्द में कहेंगे तो डेल्टाई जो मैदान है ये खादर भूमि का ही विस्तार है। हाँ जी, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। गंगा नदी के निचले क्षेत्र में लगभग एक दशमलव नौ लाख वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार है। एक दशमलव नौ लाख वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार है। यह क्षेत्र नदी, यह क्षेत्र नदी में मंद गति से बहते निक्षेपों का क्षेत्र है। डेल्टाई मैदान मुख्यतः पुरानी मिट्टी, नई मिट्टी और दलदली भूमि से बना है। ये तीनों जो डेल्टाई जो प्लेन्स है, ये मुख्यतः पुरानी मिट्टी, नई मिट्टी और दलदली भूमि से बना हुआ है। डेल्टाई क्षेत्र में उच्च भूमि जैसे चार्स, जबकि बंगाल की खाड़ी दलदली क्षेत्रों में व्हील्स कहलाती है। गंगा नदी का डेल्टा क्रियाशील है और बंगाल की खाड़ी की ओर विस्तृत होता है। बंगाल की खाड़ी की ओर विस्तृत होता है यहाँ पर। ओके बच्चों, यहाँ से आप देख रहे हैं कि क्लासेस को लगातार बेटा, ओके, इस प्रकार यहाँ पे बेटा आज उत्तर भारत के मैदान का जो हमने डिवीजन बताया कि उत्तर भारत के मैदान की उत्पत्ति कैसे हुई, उत्तर भारत का जो मैदान है, इस उत्तर भारत के मैदान का जो भू आकृति कितने पांच, तो इसे पांच आपको होगी भामर का मैदान, तराई का मैदान, बांगर, खादर और डेल्टाई मैदान, इसे पांच भागों में बांटा गया। अगला हम जो डिवीजन सिखाएंगे बेटा वो वर्टिकली डिवीजन सिखाएंगे और वर्टिकली डिवीजन में वो हम आपको कल सिखाएंगे। बिल्कुल बेटा, ओके, बिल्कुल सभी बच्चे एक बार और ध्यान से सुनिए बेटा, सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यदि आप वन ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वन ईयर सब्सक्रिप्शन में आपको आपका जो प्री शेड्यूल है ये आपको उपलब्ध कराया जा रहा है। यदि आप दो वर्षों का सब्सक्रिप्शन लेना ले रहे हैं तो आपको ये शेड्यूल है, आप कोई भी बेटा सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ये जो वीक्स है ये स्पेशल प्राइस वीक के रूप में बनाया जा रहा है। और सभी बच्चे बेटा session को लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you बच्चों, हम लोग फिर मिलते हैं कल फोर पी एम के साथ।